स्वागत है दोस्तों आपका हमारे YouTube channel invest Adda में। दोस्तों अगर आपको SWP option यानी कि सिस्टमैटिक विड्रॉल प्लान के अंदर पैसे को निवेश करके एक मंथली इनकम शुरू करनी है तो इसके लिए आपके पास सबसे बेहतरीन ऑप्शन है SBI का एक बेहतरीन Mutual Fund प्लान। क्योंकि दोस्तों ये फंड काफी पुराना है, लगातार 15-16 साल से इस फंड ने रिटर्न काफी जबरदस्त दिया है और फंड के अंदर एक पोटेंशियल ग्रोथ अभी भी शानदार आपको मिल सकती है। तो अगर आप SWP option में पैसे को निवेश करके एक मंथली इनकम शुरू करना चाहते हैं तो फिर Mutual Funds का ये बेहतरीन प्लान आपके काफी काम आएगा, क्योंकि यहाँ पर लगातार आपको एक स्टेबल रिटर्न मिला है। लेकिन यहाँ से अगर आपको और कम रिटर्न मिल जाता है तब भी आप पैसे को निवेश करके अपने एक बड़े फंड बनाने के टारगेट को आसानी के साथ पूरा कर सकते हैं। क्योंकि दोस्तों SWP option में Mutual Funds के अंदर हमें ये बेनिफिट मिलता है कि यहाँ पर हम अपने पैसे को निवेश करके एक बड़े फंड बनाने के टारगेट को भी पूरा कर पाते हैं। और अगर हमें एक मंथली इनकम शुरू करनी है तो SWP option में पैसे को निवेश करके हम एक मंथली इनकम के साथ साथ पैसे को बढ़ा सकते हैं। क्योंकि अगर आप मंथली इनकम के लिए किसी ऐसी जगह पैसे को निवेश करते हैं जहां पर आपको ब्याज दर काफ़ी कम मिले तो फिर आपको लॉन्ग टाइम में भी कोई ज़्यादा प्रॉफिट नहीं हो पाता है। क्योंकि या तो आप मंथली इनकम शुरू कर सकते हैं, मैच्योरिटी पर अगर आप पैसा वापस लेंगे तो फिर आपका पैसा वापस नहीं मिल पाएगा। लेकिन अगर आप पैसा वापस लेते हैं तो फिर आपको कोई पैसा बढ़कर वापस नहीं मिलेगा, बल्कि आपको मंथली इनकम सात साढ़े सात परसेंट ब्याज दर के हिसाब से जो पैसा बनेगा वही आपको मिल सकता है। लेकिन दोस्तों अगर आप दो बेनिफिट हासिल करना चाहते हैं, मंथली इनकम के साथ साथ आप अपने पैसे को बढ़ाना चाहते हैं, तो फिर आपके पास SBI का ये फंड काफी बेहतर रहेगा, क्योंकि यहाँ पर लगातार आपको 15000 रुपए की एक इनकम भी मिलती रहेगी और इसके लिए आप जो पैसा निवेश करेंगे वो उस पैसे की वैल्यू भी आपको 2 करोड़ रुपए से ज्यादा मिल सकती है। बस इसके लिए आपको ये देखना होगा कि यहाँ पर आप कैसे पैसे को निवेश कर रहे हैं, कितने टाइम के लिए आपका टारगेट है पैसे निवेश करने का और आप कब तक की इनकम स्टार्ट करना चाहते हैं। क्योंकि दोस्तों Mutual Funds के अंदर SWP एक सबसे बेहतरीन तरीका है Mutual Funds के अंदर पैसे निवेश करके मंथली इनकम शुरू करने का। क्योंकि अगर आप SWP में पैसे निवेश करेंगे तभी आपको इनकम मिल जाती है, बल्कि SIP में आप सालों तक पैसे निवेश करके भी सालों तक पैसा निवेश करके एक बड़ा फंड बना पाते हैं, या फिर लमसम पैसा निवेश करके भी आपको वेट करना होता है। लेकिन बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो चाहते हैं कि वो यहाँ पर पैसा निवेश करें और निवेश करने के बाद उन्हें अगले महीने से ही एक इनकम मिलना स्टार्ट हो जाए उनके पैसे पर, तो उन्हीं के लिए ये दोस्तों काफ़ी बेहतरीन प्लान रहता है SWP का। लेकिन ये काम कैसे करता है इसे आपको ज़रूर समझना चाहिए, तभी आप ये समझ पाएंगे कि यहाँ पर आपको कितने इनकम लेनी है और कितना पैसा यहाँ पर आप निवेश करके अपने पैसे को बढ़ाकर एक मंथली इनकम शुरू कर सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में हम पूरी डिटेल्स समझेंगे कैलकुलेशन के साथ और फंड की डिटेल्स भी हम चेक करेंगे। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं फंड की। तो दोस्तों ये SBI का Magnum mid cap fund direct plan growth है। दोस्तों ये मिड कैप कैटेगरी का फंड है, यहाँ पर रिटर्न जो है दोस्तों वो लगातार हमें काफ़ी शानदार मिला है। अब तक फंड ने शानदार 21.40% का रिटर्न दिया है। लास्ट फाइव ईयर में 27.55%, लास्ट थ्री ईयर में फंड का रिटर्न 25.60%, लास्ट वन ईयर में 40% और सिक्स मंथ में फंड ने शानदार 20.90% का रिटर्न दिया है। दोस्तों SBI Magnum mid cap fund के अंदर लगातार एक लॉन्ग टाइम से हमें रिटर्न काफी शानदार मिला है, लेकिन यहाँ से रिटर्न हमें और कम मिल जाता है। यानी कि सिर्फ अगर हम मानते हैं कि हमें 20% का रिटर्न मिल जाता है, यहाँ पर हम 15 लाख रुपए निवेश करते हैं लमसम, तो इस पर हम 15,000 रुपए की मंथली इनकम स्टार्ट कर सकते हैं। अगर हम यहाँ पर छह साल के लिए पैसे को निवेश करते हैं तो यहाँ पर दोस्तों 15 लाख रुपए की वैल्यू बढ़कर हमारी पच्चीस लाख तैंतीस हजार रुपए की होगी, जबकि पंद्रह हजार मंथली के हिसाब से कुल दस लाख अस्सी हजार रुपए का विड्रॉल अमाउंट हम ले चुके होंगे। लेकिन अगर हम इस टारगेट को बढ़ाते हैं और बारह साल तक पैसे को निवेश करते हैं तब दोस्तों यहाँ पर पंद्रह लाख रुपए की वैल्यू छप्पन लाख अट्ठारह हजार की होगी और यहाँ पर पंद्रह हजार मंथली के हिसाब से कुल इक्कीस लाख साठ हजार रुपए का हम विड्रॉल अमाउंट भी ले चुके होंगे। लेकिन अगर हम पैसे को निवेश करते हैं अट्ठारह साल के लिए तो दोस्तों यहाँ पर अब हमारे पंद्रह लाख रुपए की वैल्यू बढ़कर एक करोड़ अड़तालीस लाख रुपए से ज्यादा की हो जाएगी, जबकि पंद्रह हजार मंथली के हिसाब से हम कुल बत्तीस लाख चालीस हजार रुपए का विड्रॉल अमाउंट ले चुके होंगे। जबकि दोस्तों चौबीस साल में अब पंद्रह लाख की वैल्यू बढ़कर चार करोड़ तेईस लाख रुपए की होगी और पंद्रह हजार मंथली के हिसाब से कुल तैंतालीस लाख बीस हजार रुपए का विड्रॉल अमाउंट हमें मिल जाएगा। और दोस्तों तीस साल तक अगर हम पैसे को निवेश करते हैं तो यहाँ पर पंद्रह लाख रुपए की वैल्यू बारह करोड़ चवालीस लाख रुपए की होगी और पंद्रह हजार मंथली के हिसाब से कुल चौवन लाख रुपए का विड्रॉल अमाउंट भी हमें मिल जाएगा। लेकिन यहाँ पर दोस्तों आपको ये जरूर समझना है कि आपने SWP ऑप्शन में पैसे निवेश कर दिए, लेकिन यहाँ पर आप कितना पे आउट ले सकते हैं। अगर आप दोस्तों यहाँ पर अपने पे आउट को एक परसेंट से ज़्यादा बढ़ाएंगे, यानी कि पंद्रह हज़ार से ज़्यादा अगर बीस हज़ार की इनकम शुरू करेंगे तो फिर आपके पैसे पर रिस्क बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। इसलिए बेहतर यही है कि आप जो भी पैसा निवेश कर रहे हैं उसका एक परसेंट तक पे आउट लें, इससे आपके पैसे पर रिस्क भी कम हो जाएगा और आपको लगातार एक अच्छा प्रॉफिट भी मिलता रहेगा। लेकिन दोस्तों अगर हम इस प्लान के पोर्टफोलियो की बात करते हैं तो ये दोस्तों काफ़ी बेहतरीन पोर्टफोलियो है। इक्विटी के अंदर यहाँ पर 95% पैसे को यूज किया गया है, जबकि यहाँ पर इक्विटी सेक्टर लोकेशन की हम बात करें तो दोस्तों फाइनेंशियल सेक्टर के अंदर फंड का सबसे ज्यादा 12.7% पैसा, ऑटोमोबाइल सेक्टर के अंदर करीब 12%, services, health care, construction, capital goods, other sector के स्टॉक, यानी कि दोस्तों पोर्टफोलियो को डिवर्सिफाई किया गया है अलग अलग सेक्टर में, जिससे लगातार फंड ने रिटर्न काफी बेहतर दिया है। फंड के एनएवी नेट एसेट वैल्यू का प्राइस टू हंड्रेड एट्टी सिक्स रुपीज है, यानी कि दो सौ इकसठ रुपए फंड के एनएवी का प्राइस है, जबकि फंड की रेटिंग शानदार थ्री है और अट्ठारह हजार तीन सौ अट्ठानवे करोड़ रुपए फंड का यूएम है। यानी यहाँ पर अभी फंड का यूएम कम ही से मान सकते हैं। दोस्तों जैसे जैसे इस फंड का यूएम बढ़ेगा वैसे वैसे आपको एक बेहतरीन ग्रोथ मिलेगी। फंड के अंदर SWP ऑप्शन में आप मिनिमम पाँच सौ रुपए विड्रॉल से निवेश कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों अगर हम फंड के बीटा की बात करें तो दोस्तों ये रिस्क को रिप्रेजेंट करता है और फंड का बीटा सिर्फ जीरो पॉइंट सेवन फाइव है, यानी कि एक से कम, यानी कि फंड के अंदर रिस्क कम है और प्रॉफिट हमें काफी बेहतर मिला है और पोर्टफोलियो फंड का काफी स्ट्रॉन्ग है। इसके अलावा अगर हम खर्चे की भी बात कर लें, यानी कि यहाँ पर अगर आप पैसा निवेश करते हैं तो फंड का जो भी एक्सपेंस रेशियो होता है ये पैसे काट कर ही आपको एनएवी के प्राइस से यूनिट लौट की जाती हैं। फंड का एक्सपेंस रेशियो 0.79% है, जबकि अगर आप पैसा निवेश करते हैं एक साल से पहले अगर पैसे को निकालते हैं तो आपको सिर्फ एक परसेंट एग्जिट लोड चार्ज देना होता है। रिटर्न पर टैक्स होता है पंद्रह परसेंट का एक साल से पहले, और एक साल के बाद एक लाख से ज्यादा प्रॉफिट पर आपको सिर्फ दस परसेंट एल टी सी जी टैक्स देना होता है। यहाँ पर दोस्तों फंड को भाविन दो हज़ार चौबीस से और प्रदीप दो हज़ार तेईस से मैनेज कर रहे हैं। और दोस्तों SBI AMC देश की नंबर वन एएमसी है। सबसे ज्यादा लोग अगर Mutual Funds में पैसा निवेश करते हैं तो उनकी पहली पसंद SBI AMC होता है। यहाँ पर दोस्तों अगर हम बात करें एसेट के हिसाब से रैंक की तो ये भी नंबर वन है और उन्नीस सौ सतासी में ये फंड हाउस स्टार्ट हुआ था। तो दोस्तों Mutual Fund प्लान के अंदर अगर हम पैसे को निवेश करते हैं और हमारा टारगेट होता है लमसम पैसे निवेश करके एक बड़े फंड बनाने का, तो यहाँ पर हम अपने पैसे को निवेश करके एक बड़ा फंड भी आसानी के साथ बना पाते हैं और यहाँ पर हम एक मंथली इनकम भी शुरू कर सकते हैं, क्योंकि ज़रूरत के लिए आपको मंथली पैसों की ज़रूरत है तो उस पैसे की ज़रूरत को पूरा करने के लिए SWP में आपको एक इनकम भी होती रहती है और आपका लगातार पैसा भी बढ़ता रहता है। तो दोस्तों शॉर्ट टर्म में Mutual Funds के अंदर आपको करेक्शन मिल सकता है, लेकिन अगर आपका टारगेट होता है लॉन्ग टाइम पैसे निवेश करने का तो यहाँ पर आप अपने पैसे को निवेश करके किसी भी बड़े फंड बनाने के टारगेट को आसानी के साथ पूरा कर सकते हैं। दोस्तों इस वीडियो से रिलेटेड अगर आपका कोई क्वेश्चन होता है तो आप ज़रूर बताइए, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को ज़रूर शेयर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। धन्यवाद।